हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू नोखा एंटर्टेन्मेंट आज ये वीडियो एक बहुत बड़े मकसद के लिए बनाये जा रहा है फ्रेंट्स यहाँ पर आज हम लोग इखटा हुए थे गाऊं गाडू जिला हनुवानगर्ड राजस्थान के अंदर जफर बाई के गर पर यहाँ से आज ठीक आठ महीने पहले यहाँ पर एक बकर एक शो का आयजन किया गया था जिसमें बिटल ब्रीड के बकरों को शामिल किया गया था और वेट गेंट चैलेंज के लिए बकरों का वेट किया गया था आठ महीने पहले जिसका हरजल्ट अब आने वाला है इंतजार मेरे सब्सक्राइबर का खतम होने वाला है जिन बकरों का वेट होगा एक मई को दो हजार तेईस को बकरों का वहाँ पर वेट होगा और बकरे वहाँ पर तोले जाएंगे बकरे बाज की महनत का वहाँ पर उनको फरल मिलेगा उनको पुरुषकत किया जाएगा जिस बकरे वेट गेन में फर्स्ट सेकिंड और थर्ड आएंगे उन सभी को पुरुषकत किया जाएगा और बाकी भी बकरेबाजों को सम्मानित किया जाएगा ये बेडा उठाया इस बार गाउंगाडू के बकरेबाज जफर भाई ने फर्स्ट टाइम ये इस तरह का यहां पर कंपेटिशन हो रहा है और मेरी आदास्त में साइद ये अनुमानगड ये नहीं राजस्तान में भी इस तरह का पहला होगा हमने कभी यूटूब पे तो इस तरह के वीडियो पूरे इंडिया में भी कहीं नहीं देखे हैं हां भारत से बाहर के देशों में जिसे पाकिस्तान के अंदर बेटल ब्रीड पर वेट गेंड चैलेंज हुए हैं लेकिन हिंदूस्तान में कहीं किसी भी जगाए नहीं हैं तो यहाँ पर बड़े बकरे त्यार किये गए हैं और माशाला आपको बहुत अच्छे अच्छे बड़े बड़े सेल्फ इडिंग के बकरे यहाँ पर दिखाई देंगे और वहाँ पर आपको भी सब्सक्राइबर को सादर आमंतरित किया जाता है कि एक मैई को गा अपने शौक को पूरा कर सकते हैं खरीदारी करना कोई जरूरी नहीं है केवल आप वहाँ पर एज गैस्ट भी आप मतलब देखने के लिए भी इस शौक के रेजल्ट के बारे में भी काफी लोग कहते हैं कि हनवानगड के अंदर बकरे खुद त्यार ये रेडिमेट बकरे रखते हैं खुद महनत नहीं करते हैं तो यहाँ पर इस बार आपको बकरे बाजों की महनत बकरे बाजों का हुनर उन्होंने अपने अनुबह से अपनी महनत से बकरे की क्वालिटे से उपर वाले की दुआ से जैसे अच्छे अच्छे बकरे त्यार कियें वो सब आपको दे अग़े की वीडियो में सभी बखर बाज अपना अनुम्हों अपने विचार साजा करेंगे तो बने रिवार शुक्रिया आपका धन्यवाद दोस्तों क्या है आज के वक्त में जैसे कि बक्री पालन आम तोर पर हम बिजनस के रूप में करते हैं आज इसी बिजनस के रूप को बढ़ाने के लिए एक ऐसी मुहित की गई हनुमान गड़ के अंदर और आप जानते हैं कि कितने सालों से हनुमानगड अवल रहा है ऐसे बक्रों के अंदर ऐसी ही बक्रों को दिखाने के लिए ताकि ये बता सके कि इस तरह के चैंपियंशिपल fix Yes, तो ये Championship क्या है क्या निया इसके बारे में जानते हैं सबसे पहले पास में जिन्होंने इस मुहिम को श्टार्ट किया है और मैंनी सुचता कि इस तरह का कोई मुहिम आज के वख्त में इंडिया में श्टार्ट किया हुआ है और जैफर भाई असलाम अलेकुम आपके पास में यह बताएं कि यह जगे जो है आपकी है ठीक है इस पेस यह यह जगे आपके पास में है और आपके हां पे आप रिंग करवा रहे हैं पुड़ा बताएं आप पुरा आपके बिस्मिल्ला वहां रोहिम असलाम लेकूं सभी भाई को इद की बहुत-बहुत है और देख सकता है कुछ अगर वो कुछ क्रीदना चाहे तो खरीद भी सकता है सभी बखरे सेल के लिए होंगे इस कॉंपिटिशन में जो फास्ट टाइम हुनमानगर में फास्ट शो है और रहने और खाने के सब मकूल अंतियाम है आपको फैस्टी भी जाएगी दी कि एक माई को कितने वक्रें यहां पर इसमें पार्टिस्पेट करेंगे और जो कुछ भी होगा वो लाइव और सामने दिखाया जाएगा वीडियो पे और जितने भी यह हमारे सब बक्रों के ओनर है और सब इनके नंबर दिये जाएगे और जो खरीबना चाहेगा वो करने का रहने का सब प्रवंद किया जाएगा और ऐसे बक्रे शायद है कभी भी हुनमानगर में त्यार नहीं हुए इस बार माशालला त्यार हुए है बक्रे जबर बाई एक अंदाज ले रहा हुए आप से क्योंकि लोग सोचेंगे वीडियो के अंदर भी क्या होने वाला क जाएग का उर्फमानगर वे बाई जैसा अपने का ना बबड़ी बाद को यह एक तरह से रिकूर्ड होता है तो आपने आप महिने का नाम लिया तो फिर तो मज़ा ही आ गया तो मैं चाहता हूं कि आप नेक्स ताइम इस तरह का और भी करवाते रहे और बक्रों को उस तेम आप जुरूर दिखाएंगे ना भाई लाइव में पेजने के लिए अगले साल पले जो 170-80 kg के मुह से खाके हों और ब्राई का वक्रा इसमें कोई भी नहीं होगा भाई जी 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 170-160 kg का मज़ा आज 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 हमारे पास सलीम भाई है अज आज आपका मश्वडा हो रहा है यह मश्वडा किस चीज का है बताएंगे आप ठोड़ा यह तो इसके अंदर क्या क्या चीज है क्या निए पर एक माई को कम्पीटिशन है सौंबार वाले दिन शाम को पांच बजे पांच बजे हैं सर एक बात बताएंगे मेरी को स्लेम भाई इसका का उदेश्य मकसद क्या था आपने जो यह चैंपिन सिप कर वाई यह तो क्यों प्यांटर में हम बिटल को हो रहा है आप यहां है कि आप मुझे बताएं कि क्या आपकी रिंग में बख रहे हैं आपके इसके अंदर हैं नए लड़कों को शौक लगवाने के लिए कुछ थोड़ा का नसे से बचे जी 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 बढ़ना ही चाहिए और सेल्फ इड़ी बखरे भी कितना इसे कितना पंजाबी बखरा यह क्या चीज होती है अभी जो वला आपने सेल्फ 8 मिन्ने की तियारी हमारी मुझ से खा के कोई बराई का बखरा नहीं बिना मतलब भराई के और आपकी कितने टाइम पहले आप मेंने दोस्तों ऐसा है मैंने एक वीडियो अलड़ी बना रखी है इसी के अब कंपिटिशन हुआ था उसके अंदर रिंग के अंदर उनने अपने वेट लगाया था और तकरीबन उसको आज कितने टाइम होगे अशाथ मेने के बाद में अब उनका वेट आपको दिखाएंगे अगर आप जाएं उस वीडियो पर इसक्रेशन में निंक दे दूँग कितना था आपको मालूम है कुछ भाई 900 नब्ब्दे सो किलो को बखर के बहुत चीमें तो इसा है मैं इनके बखरे देख चुको और मेरी आँखे खुली की खुली रह गी थी किसी कारण किसी कंडिशन से मैं आपको वीडियो नहीं दिखा पर रहा रहा हूं बक्रों की लेक अपने बारे में थोड़ा आपके बकरे हैं इसके अंदर कितने बगर लगाया आपने एक बखरा लगाया जी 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 आप आपके बकरे कितने इसके अंदर दो बकरे लगाया है मैंने आठ मेने के अंदर माशाला जब एक बैट होगा आज एक तरीकों आज बचेगा आपको ये शौंक सब लोग देखेंगे शौंक तो 15-16 सालों के जीए करते हैं अज जाँ को गया भाइ इसके बटाइए बहुत बटाएं कि आपके ये ये वालिस ना आपके बकरे दो ही लगे हूं है उना आक बहुत अच्छा लगा है बहुत बढ़ी जाए बधा है तो किस तारीख को डिसाइड किया पर गाई एक नई समारगों का इस किया है भार के आप डर किया हैँ प्याइब 7 वार क्रिंगर पर गृष्ट बाजा डवार कहसे ऑंद किया अपने बारेकं मैं बताई कि यह क किना अरे आप के अन्हें बार जो दो लगंkov तो यह प्षाने जोह एड़ा दिया मतलब आगे वाले को त्यार करने का मोका दिया ममानगर से गया है तो तो उसका पीछे और अभी कुछ लोग मार्केट में आ रहे हैं कुछ गुजरी को शो कर रहे हैं कुछ सोजत को कर रहे हैं लेकिन मैं एक दावे से कह सकता हूं कि बीटल के मुकाबले में कोई भी ब्रीड नहीं आके खड़ेगी लोग यूटूब चैनल वाले कुछ लोग ऐसे हैं जो एक ब्र देते थे लेकिन जफर भाई ने एक ऐसी शुरुवात की है जिसमें लोगों में बकर पालने की मुहबत लाली है और हम लोगों ने अलमदुलिल्ला हमारे जियो भी बाईयों ने बकरे प्यार करके नाप मैने के अंदर निकालेंगे सभी का शोगरा है इसके अंदर हम पर आएगा आप एक मही को पहुंचो सभी से रुक्ष्ट है अब सभी लोग पहुंचो इनिशालला मज़ा आएगा अस्सालामालेकूम हमारे बकरा कमेटी के परधान हमारे साम में है रमजान खान और माशालला बहुती कम इलते हैं वक्त के अंदर बहुत बीजी रहते हैं इनों ने इस मस्वरे के अंदर टाइम निकाला तो इसलिए मैंने का शुक्रिया बलता हूं शुक्रिया आपका अस्सालामालेकूम रमजान भाई आप अपने बारे में बताएं खोड़ा और खोड़ा इस मस्वरे के बारे में बताएं और त्या आपकी रहे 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 किया है आट मेनों से मुनद कर रहे हैं सभी लड़के जो बक्रे पालने वाले और माशाळला बहुत बड़ी आक हो गया जे अभी साथ दीनी बचे और सबसे बेश्ट बक्रा अभी तुलेगा अडमानगर के अंदर पहली बार जाने की एक सो साथ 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 पैसाट केजी तु अगर नहीं लेके आता बाई यह चोड़ से बोस्ता हूं अधर कोई भाई ने पिसली वीडियो के अधर रिंग में लगाए थे और कोई आदमी यह कहता है भार था यह था जिस रिंग के अंदर बख्रे लगाए हुए वह कहता है किसी काम से जा रहा हूँ और यह है और लगाता नहीं यहा ऐसा हो सकता है को ऐसी बात हो तो क्या उसके आपने कोई पीज रखी है भाई ने वह तो क्या है जो कमेटी का जो फैंसला किया हुआ है वह 21 यार का उस पर रखा हुआ है कि बख्रा कॉम्पेटिशन में लेके ही आएगा यह नहीं है और नेक्स अगली बार जो कॉम्पेटिशन होगा उसमें वह बख्रा पार्टिस्प करें नेक्स टाइम है इंडिया का बहर का आदम है भी तो अर्मांगर के लिए है नेक्स टाइम जो नां देंगा फिर्चार्ण गर ब्रॉचार्ण और उन्वानकर का नाम तो बहुत अवल है, माशारलाह खुब सुद्ध भाई बहुत बढ़ी है, तो यह थे हमारे सामदें